दोस्तों ध्यान से सुनना बड़े ही काम की नोलेज है अगर कोई मच्छर HIV positive होने वाली व्यक्ति को काट कर किसी दूसरे नॉर्मल इंसान को काटता है तो HIV नॉर्मल इंसान में transmit नहीं होता क्योंकि मच्छर जब इंसान को काटता है तो हो अपने सरीर में इस्टोर किया हुआ बलड इंसानों की बोड़े में transmit नहीं करता मच्छर केवल लार को ही मनुस्यों के अंदर transmit करते हैं उनको काटते समय और मच्छर खुद कभी भी HIV positive नहीं हो सकते क्योंकि HIV का वाइरस मच्छरों के अंदर जिन्दा ही नहीं रह पाता और ये वाइरस मच्छरों के पेट में उनके खुद के साथ पच जाता है और मच्छरों की बोड़ी में T-cells नहीं होते तो इसलिए उनकी बोड़ी में इस वाइरस के बढ़ने के चांस ही नहीं होते